Wherever we go, we'll always know.
Hi guys, welcome to the love and light 369 tarot. कैसे हो आप सभी? उम्मीद है आप सभी बहुत अच्छे होंगे और अपनी लाइफ में आगे बढ़ रहे होंगे। सो गाइस, मैं हाजिर हूँ आप सभी के सामने एक और न्यू रीडिंग लेके, और रीडिंग होगी करंट फीलिंग्स करंट एनर्जीज़ के लिए। देखेंगे कि इस वक्त आपके पार्टनर की एनर्जीज आपके लिए क्या हैं, इस वक्त वो आपके बारे में क्या सोच रहे हैं, कैसा फील कर रहे हैं, उनके फीलिंग इमोशन थॉट्स आपके लिए क्या हैं। सो ये एक general timeless and collective reading है, आप इसे जब मर्जी देख सकते हो, आपको हेल्प करेगी। और अगर आप मुझसे पर्सनल रीडिंग लेना चाहते हो तो स्क्रीन पर व्हाट्सएप नंबर दिए गए हैं, आप उस पर कांटेक्ट कर सकते हो for love reading, health reading, career reading, सभी तरीके की रीडिंग्स मैं करती हूँ। सो चलिए रीडिंग को शुरू करते हैं और देख लेते हैं क्या आता है रीडिंग में। So be positive, okay, and let's see. Please universe, weather universe guide करिए। Completion, no thinkness, thunderbolt, patience. Experiencing, inner voice, innocence, we are the world, celebration. <clears throat> So guys, यहाँ पर अगर मैं देखूँ आपके पार्टनर की करंट एनर्जीज़ को, सबसे पहली चीज़ तो वो कुछ ना कुछ बहुत बड़ा एक्सपीरियंस कर रहे हैं अपनी लाइफ में। डेफिनेटली यहाँ पर थंडरबोल्ट है, यानी कि टावर कार्ड है, कुछ तो उनकी लाइफ में ऐसा हुआ है जिससे वो गुजर रहे हैं अभी, मतलब कुछ बड़ा कुछ एक्सपीरियंस किया है, ऐसा कुछ एक्सपीरियंस किया है जिसके बाद में इनकी खुद की लाइफ से सारी स्टेबिलिटी चली गई है। मतलब एक कहते हैं ना कि कुछ सच सामने आना या कुछ क्लियरिटी मिल जाना, या, अ, एक होता है हम ना गलती पे गलती, गलत या कुछ गलत चीज़ करते जाते करते जाते हैं तो कर्मा जैसे मिल जाता है ना, वैसा मुझे दिखाई देता है यहाँ पर। जिसके बाद में इनका ऐसा हो गया कि एक रिग्रेट वाली एनर्जी तो है, बट यहाँ पर नो थिंकनेस की भी एनर्जी आ गई। मतलब कि आपके पार्टनर को इतनी तकलीफ़ हो रही है अभी कि वो कुछ सोचना ही नहीं चाहते, क्योंकि सोचने से उनको और ज़्यादा रिग्रेट और ज़्यादा गिल्टी फीलिंग हो रही है, मतलब गिल्ट फील हो रहा है, और ज़्यादा, अ, जो है ऐसा एहसास हो रहा है कि यार ये क्यों कर दिया मैंने, नहीं करता तो आज ऐसा नहीं होता, वैसा नहीं होता। तो कुछ तो डेफिनेटली ऐसा ये फेस कर रहे हैं जो कि इनको सबक दे रहा है लाइफ का। और देखो ये, ये कोई, अ, नेगेटिवली इसको लेने की भी कोई ज़रूरत नहीं है, ये कहीं ना कहीं एक, अ, नेगेटिविटी में छुपी हुई पॉजिटिविटी है। कहते हैं ना कि, अ, दवाई जो है कड़वी होती है, हम दवाई लेते हैं वो कड़वी होती है, लेकिन फ़ायदा करती है ना हमें। तो बस वही चीज़ है यहाँ पर कि ये एक्सपीरियंस कड़वा है, टाइम कड़वा है, लेकिन इससे जो सीख मिलेगी, इसके बाद जो ये इंसान में बदलाव आएंगे वो बहुत अच्छा होगा इनकी खुद की लाइफ के लिए, जो कि आज से पहले नहीं कर पाए। तो यहाँ पर मुझे दिखाई देता है कि आपके जो पार्टनर है वो कुछ ऐसा बड़ा एक्सपीरियंस करे जिसके बाद इनके अंदर बहुत बदलाव आने वाले हैं, क्योंकि ये शख्स बदलने वाला है इस एक्सपीरियंस के बाद में। ओके, एंड दूसरी बात यहाँ पर ये कि अभी मुझे यहाँ पर ऐसा भी दिखाई देता है कि आपके जो पार्टनर है अपनी इनर वॉइस की सुन रहे हैं, अपनी अंतरात्मा की सुन रहे हैं। ये अपनी अंतरात्मा की, अ, पहले नहीं सुन रहे थे। देखो क्या होता है कि एक होता है ना कि हम कुछ काम कर रहे होते हैं, हमारे अंदर से आवाज़ आती है कि नहीं मत करे, अच्छा नहीं है, लेकिन हमारा दिमाग हमें ले जाता है उसी डायरेक्शन में, अरे करना है ये वो, दस तरीके के हम उसको बहाने दे के चुप करा देते हैं, अरे तुझे क्या पता है, ऐसे खुद ही से हम बात करके। तो ये पहले ऐसे किया करते थे, लेकिन अभी इनको साफ साफ समझ आ रहा है कि यार उस टाइम हम कहते हैं ना कि मेरा मन नहीं था उधर जाने का, लेकिन मैं फिर भी गई, काश मैं ना आती उस टाइम सुन लो, क्योंकि वो हमारे मन की आवाज़ थी कि मत जा, लेकिन हम फिर भी चले गए। तो वही है कि वो काम मत कर ये कहा इनको, लेकिन इन्होंने फिर भी किया। तो अभी कहीं ना कहीं इनको समझ में आ रही है कि भाई, अ, सुन लो चुपचाप से अपने दिल की, वही ज़्यादा बेटर है, क्योंकि ज़्यादा अपनी वो की तो उसमें उनको ये सबक सीखने को मिल रहा है। तो एक तो जो ये जल्दबाजी मचाते हैं ना, उसमें उनको एक ठहराव आ गया है। ऑलरेडी बहुत कुछ सीख चुके हैं, ठीक है, ऑलरेडी मुझे बहुत कुछ सीखते हुए नज़र आ रहे हैं यहाँ पर। एंड आपके साथ डेफिनेटली इस शख्स ने कुछ तो गलत किया, आपको धोखा दिया, कि आपसे झूठ बोला, कि आपको चीट किया।
आपके साथ कुछ ना कुछ डेफिनेटली गलत किया और आप बहुत मासूम रहे हो। मतलब आपने कभी इनके ऊपर डाउट नहीं किया, आपने कभी इनके ऊपर शक नहीं किया, कभी ऐसा ख्याल भी आ गया तो आपने उसको हटा दिया कि नहीं यार मेरा पार्टनर ऐसा नहीं है। आपने उन पर बिलीव किया, आपने उन पर ट्रस्ट किया, उनकी हर बात पर ट्रस्ट किया, तो ये आपकी मासूमियत थी। एंड यूनिवर्स को मासूम लोग बहुत पसंद है, यूनिवर्स के फेवरेट होते हैं जो मासूम होते हैं, दिल के साफ होते हैं, सीधे साधे से लोग, जिनको नहीं आती ज़्यादा चतुराई, जिनको नहीं आती ज़्यादा कलाकारियाँ करना, वो यूनिवर्स के फेवरेट होते हैं। ओके एंड uh, वही चीज़ हुई यहाँ पर कि यूनिवर्स ने कहीं ना कहीं उसी तरीके से चीज़ों को किया। तो मैं ये कहूँगी कि ये सब यूनिवर्स की तरफ से ही हो रहा है। बट ये ऐसा एक्सपीरियंस करवाया है ना इनको कि आ, अभी इनको समझ में आ रहा है कि आप कितने मासूम थे, और क्योंकि इनको किसी पर्सन ने ही कुछ सबक सिखाया है। अब इनको ये समझ में आ रहा है कि दुनिया कैसी है और आप कैसे हो, ठीक है, आपके साथ रिश्ता कैसा था, आप कैसे डील करते थे, आप कैसे, आपका कैसा बिहेवियर था, अब सब एकदम क्लियर क्लियर इनको दिख रही है पिक्चर। एंड इनको ये भी समझ में आ रहा है कि आपके जैसा तो नहीं मिलेगा। बात यहाँ पर ये है कि ऐसा नहीं है कि आपको बोलना नहीं आता, ऐसा नहीं है कि आपको कहना नहीं आता, ऐसा नहीं है कि आपको झगड़ा करना नहीं आता या अपने हक के लिए नहीं, बट you know प्यार, जहाँ प्यार होता है ना वहाँ इंसान गलतियों को भी माफ़ कर देता है, वहाँ इंसान बहुत सोचता है, ठीक है। और जिसको प्यार नहीं होता ना उसको कोई फ़र्क नहीं पड़ता, वो ख़त्म कर दे, कुछ भी कर सकता है वो तो, लेकिन जो प्यार करता है उसको फ़र्क पड़ता है, हर चीज़ से फ़र्क पड़ता है। तो सिंपल सी चीज़ यहाँ पर यही है कि आपने उनसे प्यार किया और आपने हर तरीके से उनको अंडरस्टैंड करने की कोशिश की, और I think आपने उनकी कई सारी गलतियाँ ऑलरेडी पहले माफ़ कर चुके थे आप, उसके बावजूद उन्होंने ये सब किया आपके साथ। सो इनको समझ में आ रहा है कि भाई आपके ऐसा पर्सन तो नहीं मिलेगा। ओके, सो यहाँ पर एक कंप्लीशन सा इनको महसूस होता है। जब भी आपके बारे में सोच रहे हैं तो उनको ऐसा फील हो रहा है कि नहीं, आप ही उनको कंप्लीट कर रहे, कोई और कंप्लीट नहीं कर रहा। यहाँ भी थ्री सेलिब्रेशन का कार्ड है जिसमें तीन लोग हैं। अब सिंपल सी चीज़ें यहाँ पर third party इश्यूज भी रहे हैं आप दोनों के बीच में, यानी किसी third party की वजह से ही आप दोनों के बीच में प्रॉब्लम्स भी हुई है। सो, यहाँ पर ये चीज़ मुझे क्लियरली दिखाई देती है कि आपके जो पार्टनर है ना वो एक बहुत बड़ा लेसन ले रहे हैं अभी इस वक्त अपनी लाइफ का। हम्म लेट्स सी tarot से क्या एनर्जी आती है।
Six of Swords, the Devil, <clears throat> Strength, Eight of Wands. Guys ये ना आपको अपनी लाइफ में वापस से लेके आना चाहते हैं, ठीक है, और आपसे बात भी करना चाहते हैं, लेकिन इन्होंने स्ट्रेंथ की कमी है, हिम्मत नहीं कर पा रहे आपको आ, रोकने की, आपकी, आपके सामने आने की, आपसे बोलने की कि भाई रुक जाओ, क्योंकि इनको डर लग रहा है कि पता नहीं आप कैसे रिएक्ट करोगे। और डर भी है और ये भी है कि अब वो क्यों करेगी मेरे ऊपर भरोसा एंड ऑल, क्योंकि वहाँ पे टावर का कार्ड भी था। तो यहाँ पर देखो आपके पार्टनर को ना आपकी तरफ एक तरीके से मान लो कि स्ट्रॉन्ग अट्रैक्शन है, फिजिकली बहुत ज़्यादा अट्रैक्टेड है या आपकी तरफ एक एडिक्टेड, एक एडिक्शन नहीं हो जाती किसी चीज़ के, हम एडिक्टेड हो जाते हैं। तो मुझे ऐसा दिखाई देता है कि आपके पार्टनर को भी आई थिंक एक आदत है कि कोई ना कोई उनको चाहिए, ठीक है, कोई ना कोई होना चाहिए लाइफ में, वो अकेले नहीं रह सकते, उनको अकेला रहना पसंद नहीं है या अकेला उनका टाइम नहीं निकलता, उनको कोई ना कोई चाहिए कि कोई ना कोई हो लाइफ में, वरना वो बहुत डिप्रेसिव सा या बहुत अलग सा फील करते हैं। तो यहाँ पर ना अभी उनकी लाइफ में इशू हुए हैं और वो एक्सपीरियंस भी कर रहे हैं और वो जान भी रहे हैं कि आपकी क्या जो है इम्पोर्टेंस है। सो यहाँ पर मुझे ऐसा दिखाई देता है कि आपके पार्टनर जैसे कि आपको आ, रोक लेना चाहते हैं, आपको वापस से अपनी ज़िंदगी में लेकर के आना चाहते हैं, वो चाहते हैं कि आप वापस से कम बैक कर जाओ, लेकिन ये कहने की हिम्मत नहीं हो रही है और यही कहने के लिए हिम्मत जुटाई जा रही है, उसकी कोशिश की जा रही है। एक होता है ना हम रेडी होते हैं कि यार मैं उसको कैसे बोलूँ, बोलूँ कि ना बोलूँ, ये बोल दूँ या वो बोल दूँ, तो इस तरीके के कश्मकश में है। फाइव ऑफ सोर्ड्स, बहुत ज़्यादा रिग्रेट हो रहा है इनको, पछता तो ये रहे हैं, अरे मैं ऐसा नहीं करता या करती, इस तरीके की एनर्जी है कि काश ऐसा ना किया होता, काश वैसा ना किया होता। नाइट ऑफ कप्स, वही एनर्जी है, फीलिंग्स हैं, nine of cups. You know इनकी लाइफ में कमी किसी चीज़ की नहीं है, बट अभी कमी हो रखी है और वो भी एक चीज़ की, वो है आपकी। क्योंकि मुझे ऐसा दिखाई देता है कि इन्होंने ये रियलाइज़ कर लिया कि सच्चा प्यार क्या होता है और uh, सही इंसान की पहचान इन्होंने सीख ली जो कि इनको नहीं हो रही थी। इनको ऐसा लग रहा था कि भाई मैं ऐसा हूँ कि सब लोग मेरे साथ तो अच्छे ही होंगे, बट दे रियलाइज़ कि नहीं, सब एक जैसे नहीं होते हैं। आप इनको एक अच्छे मिले, इनकी खुश किस्मत थी ये, इनकी अच्छी किस्मत थी कि आप इनको मिले। उसके बाद इनको ये लगने लगा कि अरे मेरे अंदर ही ऐसी बात है कि मुझे तो सब अब ऐसे ही मिलेंगे करके।
बट ये भ्रम इनका टूट गया, ये भ्रम से ये बाहर आए हैं एंड they realise कि हाँ मैं यहाँ गलत हूँ। आप इनकी विश फुलफिलमेंट हो और अभी ये विश अधूरी सी इनको दिखाई दे रही है जब तक कि आप इनसे बात ना करने लग जाओ तब तक। Hierophant, Queen of Pentacles, okay. ये अभी आपसे शादी करने के बारे में सोच रहे हैं। इनको फील हो रहा है कि आपके साथ इन्होंने गलत किया और ये उसका जस्टिस आपको देना चाहते हैं, मतलब चीज़ों को ठीक करना चाहते हैं। इनको ये चीज़ फील हो रही है कि इन्होंने आपके साथ गलत किया, कहीं ना कहीं लड़ाई झगड़े मिटाना चाहते हैं, आपके लिए स्टैंड लेना चाहते हैं, चाहे वो फैमिली के सामने हो, सोसाइटी के सामने हो, लाइक आपके लिए स्टैंड लेना है इनको, ये मुझे दिखाई दे रहा है। और क्योंकि इनको समझ में आ गया कि अब ये जो है ना कि आ, मुझे तो कोई भी मिल जाएगा, बेटर मिल जाएगा, ये वो, तो इसको ख़त्म करके अब यहीं रुकना है क्योंकि इससे बेटर नहीं है। तो ये इनको रियलाइज़ हो गया है। एंड मुझे दिखाई देता है कि ये पर्सन कमिटेड ले कमिटमेंट लेकर के आपकी लाइफ में वापस आएगा, मतलब आके आपको ये कमिटमेंट देंगे या शादी के लिए प्रपोज़ करेंगे, या ये बोलेंगे, या अपनी फैमिली से आपको इंट्रोड्यूस करवाएंगे, या आपके बारे में अपनी फैमिली को बताएंगे। अ, तो मुझे यहाँ पर अब ये सीरियस होते हुए नज़र आ रहे हैं इस रिश्ते के लिए, जो कि सीरियसनेस पहले नहीं थी लेकिन अब भी हो रही है, क्योंकि एक्सपीरियंस ही इन्होंने कुछ ऐसा किया है कि इनको ये लगता है कि नहीं भाई इसको नहीं छोड़ना, अगर इसको छोड़ दिया तो फिर कुछ अच्छा नहीं होने वाला। तो यस, ये समझ चुके हैं इसको। कुछ लोगों के लिए मुझे दिखाई दे रहा है कि अगले ग्यारह दिन में ये आपसे कांटेक्ट कर लेंगे। ओके, हम्म, यहाँ से देखते हैं आपके लिए मैसेज।
गाइस आपके जो पार्टनर है ना, आपको वो समझाना चाहते हैं, मतलब वो चाहते हैं आपसे डिस्कस करना, वो चाहते हैं कि आप उनकी एक बारी सुन लो। एंड you know उन्होंने ऑलरेडी आपको बहुत ज़्यादा हर्ट किया, बहुत ज़्यादा रुलाया, इस चीज़ को एक्सेप्ट करते हैं, बट वो अब चीज़ों को ठीक करना चाहते हैं। वो चाहते हैं कि आप एक बारी उनकी बात को सुनो। एक्चुअली उनका कहना ये है कि यस मैंने तुम्हें हर्ट किया, मैंने तुम्हें तकलीफ़ पहुंचाई, मैंने तुम्हें बहुत रुलाया, अ, लेकिन कहीं ना कहीं तुम हो मेरे दिल में और मैं तुम्हारे बिना लाइफ नहीं देखता, अ, या तुम्हारे बिना मुझे लाइफ में कुछ नहीं दिखाई दे रहा अभी इस वक्त। तो ये चीज़ ही आपसे कहना चाहते हैं, ठीक है, कि you know जैसे कहना चाहते हैं कि मैंने रियलाइज़ कर लिया है कि तुमसे बेटर नहीं मिलेगा, प्लस तुम्हारे अलावा मेरी लाइफ में जो है वो, अब तुम्हारे अलावा अगर कोई और आता है तो वो खुशी नहीं होगी जो तुम्हारे साथ होगी। तो ये सब कुछ जैसे कि वो आपसे आ, कहना चाहते हैं। एंड uh, अभी वो ये भी कहना चाहते हैं कि वो वो खुद पेन में हैं, तो प्लीज़ आप मूव ऑन ना करें उनसे, आ, आप रुके। आ, उन वो कहना चाहते हैं कि आप परफेक्ट हो उनके लिए। एंड I forgive you का यहाँ पर मैसेज है। सो, यहाँ पर आप ये भी कह सकते हो कि या तो वो ये चाहते हैं कि आप उन्हें माफ़ कर दो, ठीक है, लेकिन यहाँ पर आई फॉरगिव you, तो वो कह रहे हैं कि मैंने माफ़ किया। तो अगर ऐसा कुछ भी हुआ जो कि आपकी तरफ से कुछ ऐसा रहा इशू, तो ये उसको भूल चुके हैं, उसको माफ़ कर चुके हैं, ठीक है। बट यहाँ पर ज़रूरी नहीं कि ये मैसेज इस तरीके से आए कि वो माफ़ कर चुके, ये भी है कि ये बताता है कि वो खुद एक गलती वाली ल-, अ, ज-, वो एनर्जी में है, वो खुद रिग्रेट वाली में है, तो खुद को माफ़ करना भी, ठीक है। तो कुछ चीज़ों को जो है, अ, हो सकता है कि कुछ चीज़ें ऐसी रही भी हों। पहली चीज़ तो यहाँ पर दो तीन मतलब निकलते हैं इस मैसेज के, या तो उन्होंने खुद को माफ़ किया अगर आपसे कुछ गलती हुई है, ठीक है, जैसे कभी-कभी हो जाता है ना, हम बहुत ओवर रिएक्ट कर देते हैं, तो वो उसको माफ़ कर चुके हैं, उसके बाद उन्होंने जो भी किया ये सब किया, लेकिन उसके लिए तो एक ऑलरेडी खुद रिग्रेट में है। तो ये मैसेज अलग-अलग तरीके से हो-, है, लेकिन अब आपको अपनी सिचुएशन के अकॉर्डिंग इसको लेना है, ठीक है। तो ये है कुछ एंजल मैसेजेस देखूंगी मैं आपके लिए कि एंजल्स की तरफ से क्या मैसेजेस हैं। रिकवरी का मैसेज है यहाँ पर सबसे पहले तो, तो मुझे रिकवरी दिखाई देती है। RELASTIONSHIP में रिकवरी, अगर आपको कुछ हेल्थ इश्यूज चल रहे थे तो उसमें भी रिकवरी है। कोई अपॉर्चुनिटी आपकी लाइफ में आने वाली है गाइस, तो उसके लिए रेडी रहने के लिए कहा जा रहा है। तो मतलब कुछ ना कुछ आपकी लाइफ में ऐसा आने वाला है जिसके लिए आपको रेडी रहना है। ये मत करना कि आप उसको इग्नोर कर रहे हो या आप उस पर ध्यान नहीं दे रहे हो कि अभी मन नहीं कर रहा, ये, ये सब चीज़ें को मत करना। आपकी लाइफ में कुछ खास अपॉर्चुनिटीज़ आ रही है, कुछ खास मौके आपको यूनिवर्स दे रहे हैं, तो प्लीज़ अवेयर रहना एंड उनको ग्रैब करना और इग्नोर मत करना, ठीक है।
तो रेडी रहो कुछ अपॉर्चुनिटीज़ के लिए, कुछ मौक़ों के लिए। रिकवरी दिखाई देती है, RELASTIONSHIP में भी है, और अगर आपको कुछ हेल्थ इश्यूज चल रहे हैं तो हेल्थ वाइज भी रिकवरी है यहाँ पर। बट ऐसा दिखाई देता है, हो सकता है आपको आगे आने वाले टाइम में कोई फैसला लेना पड़े, ठीक है। तो आपके पास ना फैसला लेने का मौका होगा कि एग्जैक्टली आपको करना क्या है, एग्जैक्टली क्या चूज़ करना है, किधर जाना है, क्या नहीं करना है। तो किसी भी किसी भी चीज़ से जुड़ी हुई अपॉर्चुनिटी हो सकती है, किसी भी तरीके की अपॉर्चुनिटी हो सकती है, बट कुछ ऐसा ऑफर होने वाला है आपको जहां आपके पास चॉइस होगी, जहां आपको चूज़ करना होगा, आपका हाँ हाँ, आपका ना ना, तो वो चीज़ होगी यहाँ पर। सो आपने उस चीज़ के लिए रेडी रहना है। अब रेडी कैसे रहना है, आप पहले ये क्लियर कर लो। देखो सबकी अलग अलग सिचुएशन चल रही होगी। कोई सोच रहा होगा कि यार मुझे ना मेरे CAREER में ये मौका मिल जाए, ओके। कोई सोच रहा होगा कि मुझे RELASTIONSHIP के लिए एक ही मौका मिल जाए, या फिर वहाँ से मुझे ये एक मौका मिले कि या तो वो पर्सन आए या कुछ भी हो, ठीक है। बट मौका जैसे कि एक और बार वो चीज़ हो जाए, ठीक है, या एक बार तो वो चीज़ आए मेरे सामने, एक बार तो वो हो काम, ठीक है। तो आपका सबका अपना अपना अपने अपने अकॉर्डिंग होगा, अलग अलग होगा, अलग अलग दिमाग में थॉट्स होंगे। तो ये उसी से रिलेटेड कोई मौका आपकी ज़िंदगी में आ रहा है, सो आपको उसी के हिसाब से रेडी रहना है कि एग्जैक्ट आपको करना क्या है। तो वैसा ही मौका आपको यूनिवर्स दे रहे हैं। आप शायद आप खुद ही ये मौका मांग रहे हो यूनिवर्स से, तो यूनिवर्स आपको ये मौका दे रहे हैं, ओके। सो या thank you so much guys, ये थी आप लोगों के लिए एक छोटी सी रीडिंग। आई होप आपसे रेजोनेट की हो, आई होप आपको पसंद आई हो। रेजोनेट की हो तो मुझे बताना ज़रूर कमेंट बॉक्स में, पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट रीडिंग में, तब तक अपना ख्याल रखें। Bye bye, take care, see you again.